Morning friends, welcome back my channel educational R K point. And sorry friends, जो है सो करंट अफेयर थोड़ा लेट आ रहा है, इसके लिए I am so sorry. चलिए आइए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। तो देखिए आज हमारे विश्व में क्या होने वाला और बहुत उड़ती उड़ती खबर एक आई है कि जो है सो जापान से एक तूफान टकराने वाली है। मैं उस तूफान का जो है सो नाम भी बताऊंगी आपको, वीडियो को एंड तक देखें ताकि उस तूफान का नाम हो सके तो हमारे भारत में भी वो तूफान आ सकती है। तो वो चक्र चक्रवात एक एंगल से कहिए या तूफान कहिए, तो बहुत ही बड़ी न्यूज है। तो जापान में आपको तबाही देखने के लिए मिलेगा कुछ दिन में, तो हो सकता है कि उसका असर हमारे भारत पे भी हो। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर। किन दो देशों ने महात्मा गांधी की एक सौ पचासवीं जयंती को चिन्हित करने के लिए विशेष डाक टिकट जारी किया है? तो उज्बेकिस्तान और तुर्क। बात आई है उज्बेकिस्तान और तुर्क की, तो मैं बता दूं कि आपको मैंने कितनी बार बताया है कि उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है और तुर्क की राजधानी क्या है। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए, क्योंकि मैं हर बार आपको बताती हूँ। हाल ही में किस शहर में प्लास्टिक के कचरे से तैयार भारत के सबसे बड़े चरखे का लोकार्पण किया गया है? तो वह नोएडा में किया गया है। और मैं आपको बता दूं, ये सबसे बड़ा कचरा और सोलह सौ चार जो है सो यहाँ पे तैयार किया है, सोलह सौ चार फीट जो है सो यह ऊंचा है, तो ये तैयार किया है क्योंकि गांधी जी का जीवन जो है सो हमेशा खादी में बीता, इसीलिए उनके ही जन्मदिन पर इसको जो है सो नोएडा में लोकार्पण किया गया। और यहाँ पे इनका लोकार्पण किसने किया मैं आपको वो भी बता दूं, तो स्मृति ईरानी जो कपड़ा मंत्री हैं उन्होंने किया। ये स्मृति ईरानी और मंत्री के साथ आपको देख सकती हैं, देख सकते हैं आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। सरकार ने हाल ही में एक उपभोक्ता ऐप लॉन्च किया है जिसके तहत सामान्य शिकायतों का निपटान डैश दिन में हो जाएगा, तो पंद्रह दिन में हो जाएगा। अच्छा, उस ऐप का नाम क्या है? तो उस ऐप का नाम है कंज्यूमर ऐप। क्या नाम है? Consumer app. जैसी नरमन जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो प्रसिद्ध क्या थी? तो ये प्रसिद्ध गायिका थी और ये किस चीज के लिए गाती? ओपेरा के लिए गाती थी। ओपेरा इनकी एक कंपनी थी, उसी के लिए ये गाती थी। दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की डैश में जो है सो जयंती कब मनाई, कौन सी जयंती थी? एक सौ पंद्रह में। इनका जन्म आप लोग जान लीजिए दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर में, उन्नीस सौ चार में हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स। और ये भारत के दूसरे पी एम थे, प्रधानमंत्री थे। इनकी वक्त में भारत की स्थिति बहुत ही खराब थी, लेकिन इन्होंने उसका जो है सो हंसकर मुकाबला किया और सामना किया। असम के किस जिले में प्लांट्स फॉर प्लास्टिक अभियान शुरू किया गया है? तो बोगई गांव। किस जिले में किया गया है? बोगई गांव में किया गया है। यहाँ पे एक बैग आप प्लास्टिक देते हैं तो आपको एक पेड़ मिलता है जिसे आप लगाइए और उससे जो है सो फल हरियाली के लिए बहुत ही अच्छा उपाय लॉन्च किया गया है।
डैसमा सैनिक नर्सिंग सेवा स्थापना एक अक्टूबर को मनाया गया, यह कौन सा था? तो चौरानवा था। कितना था? नाइन्टी फोर, नाइन्टी फोरमा था जिसको जो है सो मनाया गया है। देखिए मैंने आपको बताया है किस देश में चक्रवात मितांग के चलते चेतावनी जारी की गई है, तो यह किस देश में आएगा? तो यह आएगा आपको ताइवान। ताइवान से होते होते ये जो है सो जापान से टकराएगा, हो सके तो ये चाइना से भी टकराए, फिर जो है सो हो सके तो हमारे भारत में, इसलिए बी अलर्ट। अभी आप लोग जानते होंगे कि उड़ीसा में फेनू तू, फेनी तूफान आया था एंड गुजरात में वायु तूफान आया था, कितनी क्षति हुई। और जैसा कि देख सकते हैं कि ठीक है चलिए एक हम लोगों ने तो काफ़ी मदद किया, लेकिन बिहार में बाढ़ आया तो उसके लिए कोई भी देश अभी आगे नहीं आ रहा है बिहार के, जबकि बिहार को एक बाई हार्ट माना जाता है पूरे विश्व, पूरे हमारे भारत का, फिर भी जो है सो किसी देश ने आगे बढ़कर हाथ नहीं बढ़ाया। तो जैसा कि आप जान सकते हैं, ऐसा देख सकते हैं कि ये तूफान है, तो ये हो सकता है कि ये हमारे भारत पे भी इसका असर पड़े, इसलिए बी अलर्ट बी सेफ। पर्यटन पर्व दो हज़ार उन्नीस दो से तेरह अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक देश भर में आयोजित किया जाएगा। इसका उद्घाटन किस शहर में किया जाएगा? तो इसका उद्घाटन नई दिल्ली में किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा? नई दिल्ली में। तो पर्यटन पर्व मनाया जाएगा। कौन सा पर्व मनाया जाएगा? पर्यटन पर्व। और यह तेरह अक्टूबर से देश में आयोजित किया जाएगा। तो नई दिल्ली का जो है सो ये पर्व है। तो इसी के साथ जो है सो हमारा करंट अफेयर आज का खत्म होता है। I hope so कि आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दें ताकि जब भी मेरा वीडियो आए सबसे पहले नोटिफिकेशन ये घंटी आपके मोबाइल की बजे। चलिए बाय बाय।
बिहार का देखने कोनो नहीं पूछो, बिहार का कोनो नहीं पूछो।